हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है definitesuccess Pathshala के इस प्यारे से प्लेटफॉर्म पे, जहां पे आपने ये टॉपिक देख के क्लिक किया कि सर हमें 11th क्लास की मैथ से लग रहा है डर, क्या करें ऐसा कि 11th हमारे लिए इजी हो जाए। अगर आपको ये लगता है कि आपने जो सब्जेक्ट चूज किया है पीसीएम या बायो विथ मैथ्स या मैथ्स एज एन ऑप्शनल रखा है, अगर वो नहीं लेते, कुछ और ले लेते, प्लेन सब्जेक्ट ले लेते, मैथ्स हटा देते तो अच्छा होता। सर मैथ्स से हमें लगता है डर, कैसे भी तो हमने टेंथ क्लास निकाल दी है, लेकिन हमारा क्योंकि सपना टेक्नोलॉजी में कुछ करने का था, हमारा इंजीनियर बनने का सपना था, इसलिए हमने पीसीएम ले लिया, बट मैथ्स से सर डर लगता है। अगर आपके भी मन में ये सारी दुविधाएं हैं, या अगर आप 11th नहीं, मैं बात करूं 9th या 10th maths की भी, तो आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है। यस, आप वॉच कर रहे हैं definitesuccess Pathshala के प्लेटफॉर्म पे अपने एके सर को, जहां पे मैं बात करने आया हूं पांच चीजों पे। यस, टोटल पांच चीजों पे मैं बात करूंगा और आपको ये बताऊंगा कि मैथ्स का फोबिया आप कैसे दूर कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और बात करते हैं उन बेसिक पांच बातों पे। ठीक है, अब मैंने एक वर्ड अभी दो मिनट पहले बोला और वो शब्द था maths phobia. आप, आप जब भी नंबर देखते हैं या आपको कोई फॉर्मूलाज देख के डर लगता है या आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ पा रही, आप मैथ्स से डरे हुए हैं, तो इस तरह की जो आपका फोबिया है, जिसको आप maths phobia बोलते हैं, उसको साइंस लैंग्वेज में हम न्यूमरोफोबिया कहते हैं। यस, आपको इसका मतलब कहीं ना कहीं न्यूमरोफोबिया हो गया है। तो अगर आपको इस तरह का फोबिया हुआ हुआ है तो प्लीज़ आपके एक ही सर यहाँ पर हैं, आपको इस फोबिया से दूर कर देंगे। एकदम मत डरो, बस जो पांच बातें मैं बोल रहा हूं उनको आज अभी से चालू कर दो करना। तो एकदम नए सेशन में आप सबका स्वागत है। सबसे पहले तो अगर आपने टेंथ बोर्ड दिया है और आप आ गए हैं इलेवेंथ क्लास में, अगर आपने नाइन्थ क्लास का एग्जाम दिया है आप आ गए हैं टेंथ क्लास में, या आपने किसी भी क्लास का एग्जाम दिया है और आप बढ़िया तरीके से नेक्स्ट सेशन में आ गए हैं, तो ये वीडियो रियली आपके काम आने वाली है, क्योंकि मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपके जीवन में हर जगह हर पल जुड़ा हुआ है। आपके आसपास सब कुछ मैथ्स है। आप कोई चीज रखी हुई भी अगर देख रहे हैं ना आपके आसपास, वहां पे भी मैथ्स है। यस, ये मैं नहीं कह रहा, ये खुद रामानुजन जी ने कहा था, ये उनके शब्द हैं। ठीक है, तो हर चीज आपकी लाइफ का हर एक पार्ट मैथ्स है। आप अपनी बात को जब किसी से करते हैं, आप किसी को समझाते हैं, तो वहां पे भी मैथ्स का रोल है।
अगर आपके दिमाग में ये बात है कि सर मैंने पीसीएम लेके गलती कर दी, मैंने बायो के साथ मैथ्स लेके गलती कर दी, मैंने मैथ्स एज एन ऑप्शनल रखा है, मैंने गलती कर दी, सर मैथ्स से तो बहुत बचपन से ही डर लगता है, सर मेरे घर में मेरे पापा भी मैथ्स से डरते हैं, मेरी मम्मी भी मैथ्स से डरती थी। अगर आपके पेरेंट्स ने कभी उनको अपनी स्कूल लाइफ की बात सुनाई है तो प्लीज़ आप वो डर को अपने अंदर ना भरते हुए दूर कर सकते हो, और बहुत आसान है वो करना दूर, क्योंकि मैं जो पांच प्रैक्टिसेस बताने जा रहा हूं ये आपके कहीं ना कहीं रियली आपके लाइफ में इनमें से एक चीज़, दो चीज़, तीन चीज़ें मिस होंगी, इसलिए आपको नंबर से डर लगता है। मुझे जब मैं अभी पांच बातें बताऊंगा तो मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट छोड़ना मत भूलना कि हाँ सर इसमें से मैंने पहली चीज़ मिस की हुई है, मैंने दूसरी चीज़ मिस की हुई है, मैंने तीसरी चीज़ मिस की हुई है, सर मेरे में ये सारी चीज़ें मिसिंग है। अगर आप में रियली वो चीज़ मिसिंग है तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मेरी आज तक की स्टडी है ये कि हर वो बच्चा जो मैथ से डरता है, जिन पांच बातों को मैं बताने जा रहा हूं उन पांच बातों में कहीं ना कहीं उस बच्चे में एक, दो, तीन चीज़ें मिस होती हैं, इसलिए वो मैथ से डरता है। यस, तो mathematics एक बहुत इजी लैंग्वेज है। मैं कहूंगा कि mathematics is a language. इस लैंग्वेज को सीखने की ज़रूरत है और सीखने के लिए जो बातें ज़रूरी हैं, अगर वो बातें आपने फॉलो कर ली इस लैंग्वेज को सीखने के लिए, तो नंबर न्यूमरोलॉजी आपको, न्यूमरोफोबिया आपको कभी नहीं होगा। यस, इस तरह का जो फोबिया जो साइंस लैंग्वेज में हम लोग बोलते हैं कि हमें न्यूमरोफोबिया हो गया है, तो न्यूमरोफोबिया की बीमारी आपको नहीं होगी। डन। चलिए तो शुरुआत करते हैं, आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा और कहीं ना कहीं हम डेप्थ में चलना चालू करते हैं। कृपया कर इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ जिनको न्यूमरोफोबिया है, ठीक है, और आपको अपने दोस्तों के बारे में ज़्यादा पता होगा। अगर कोई टीचर्स मेरी इस वीडियो को वॉच कर रही हैं तो प्लीज नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट जरूर दीजिएगा, क्या आपके भी बच्चों में न्यूमरोफोबिया टाइप की बीमारी दिख रही है और जो पांच बातों पे मैं बात करने जा रहा हूं क्या उसमें से कोई चीज़ मिसिंग है? तो चलिए, पहली बात, पहली चीज जो मैंने बच्चों में नोटिस की है वो ये कि वो लोग मैथ्स क्लास में रेगुलर नहीं रहते। यस, अगर स्टूडेंट्स या टीचर्स मुझे वॉच कर रहे हैं, इस वीडियो को आप देख रहे हैं, डेफिनेटली स्टूडेंट्स तो वॉच कर रहे होंगे, टीचर्स भी, क्या आपको भी दिखता है आपका जो बच्चा मैथ्स में डरता है वो कहीं ना कहीं मैथ्स की क्लास में या तो रेगुलर नहीं रहता, या अगर अटेंड भी कर रहा है तो वो फिजिकली प्रेजेंट है बट मेंटली कहीं और खोया हुआ है। तो मैं बच्चों पहले तो आपसे ही बोलना चाहूँगा कि मैथ्स की क्लासेस को शुरुआत के पहले दिन से प्रॉपर तरीके से अटेंड करना चालू करिए। अगर आप किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो उनकी जो पहली मैथ्स की क्लास है, कृपया कर वहां से कहानी को जरूर चालू कर दो, ठीक है। तो मैथ्स की क्लासेस रेगुलर अटेंड करनी है। आप किसी सब्जेक्ट में किसी कारणवश अगर छुट्टी पे जा रहे हैं, आप बीमार हो गए, आपको कहीं आउट ऑफ स्टेशन जाना है, तो प्लीज़ उस क्लास को जिसने आपने जो आपने क्लास मिस की है उसकी डिमांड जरूर रखो अपने टीचर के सामने कि प्लीज़ मुझे इसकी रिकवरी चाहिए, ठीक है। अपनी किसी भी रेगुलर मैथ्स क्लास को मिस मत करो। टीचर्स, अगर आप भी मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो आपसे मैं ये बोलना चाहूँगा कि कोई बच्चा अगर आपकी मैथ्स क्लास में न्यूमरोफोबिया से ग्रसित है तो कृपया कर उसकी अटेंडेंस पे ज़रूर ध्यान दें। अगर वो बच्चा छुट्टी मार रहा है या क्लास में फिजिकली प्रेजेंट है बट मेंटली एब्सेंट है, तो ऐसे बच्चे को ज़्यादा प्रैक्टिस करवाइए। मैं उस पॉइंट पे भी बात करने वाला हूँ। उस बच्चे की अटेंडेंस पे ध्यान रखिए। बच्चा आपकी मैथ्स क्लास को ज़रूर अटेंड करे, क्योंकि जो पहली चीज़ हमें मिस दिखती है वो ये दिखती है कि बच्चा मैथ्स की क्लास से भागता है, वो वहाँ के टेस्ट से भागता है, वो वहाँ के प्रैक्टिस सेशन से भागता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, अगर आप वॉच कर रहे हैं तो प्लीज़ अभी से 11th क्लास में अगर आप आ गए हैं, आपका सब्जेक्ट पीसीएम है या बायोलॉजी के साथ मैथ्स है या कॉमर्स में मैथ्स एज एन ऑप्शनल लिया हुआ है, या अगर आपने मैथ्स नहीं भी लिया है, आप मैथ्स से भागो मत, मैथ्स से डरो मत, मैथ्स की क्लास को ज़रूर अटेंड करो। हर एक टॉपिक की डेप्थ में जाने की कोशिश करनी है हमें। तो अटेंड रेगुलर क्लासेस, ये मेरा सबसे पहला पॉइंट है। आप अगर ऑनलाइन भी किसी को फॉलो कर रहे हैं तो उनकी जो पहली क्लास है, उनका जो पहला लेक्चर है, ठीक है, उसकी डिमांड करिए कि आपको एक तो सीरियल वाइज लेक्चर्स मिले, ठीक है। आप पहले लेक्चर से चीज को वॉच करें, क्योंकि लिंक्स वहीं से बनते हैं। अगर आपने लिंक्स बनाने चालू कर दिए, आपने पहला लिंक तोड़ दिया, बीच के लिंक में आप पहुंच गए क्लास में अटेंड करने, दिक्कत आएगी। आपने शुरू की क्लासेस बहुत बढ़िया से अटेंड की, आपने बीच में कुछ लंबा गैप ले लिया और फिर से आप बाद में चले गए क्लास अटेंड करने, तो वो जो लंबा गैप था ये टीचर के लिए भी दिक्कत हो जाती है कि वो उसकी रिकवरी दे पाए, ठीक है। फिर वो लोग फास्ट मोड पे भागते हैं। तो भाई जो मेन क्लास होती है, ठीक है, जो रेगुलर क्लास में जब टीचर उसमें डेप्थ में बात करते हैं, तब उस क्लास को प्लीज मिस मत करिए। फास्ट ट्रैक की क्लास को अटेंड करना कहीं ना कहीं अगेन लिंक को कमजोर बनाता है, और लिंक अगर कमजोर है तो चेन टूटेगी, ठीक है। तो हमें हर एक लिंक को मजबूत बनाना है, इसलिए हमें रेगुलर क्लास mathematics की खासकर अटेंड करनी है। 11th Maths जब आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपको नाइन्थ और टेंथ का पार्ट वहां मिलेगा, ट्रिग्नो का पार्ट आपको मिलेगा, आपको कहीं ना कहीं मैं कहूंगा पहला चैप्टर जो आपका सेट्स मिलेगा, आपको फंक्शंस मिलेंगे, इनके कहीं ना कहीं जो लिंक्स हैं वो कहीं ना कहीं नाइन्थ और टेंथ में है। तो टीचर डेफिनेटली जब आपको 11th Maths चालू करेंगी तो वो आपको नाइन्थ टेंथ का कुछ पार्ट देंगी, ठीक है। आपको वहां पे प्रोबेबिलिटी का पार्ट मिलने वाला है। क्या का डर, आप सेवेंथ क्लास से प्रोबेबिलिटी पढ़ रहे हैं, 11th class में प्रोबेबिलिटी इजी लगेगी अगर, ठीक है, इसलिए उस लिंक को हमें बनाना है। डन। आपको स्टैटिस्टिक्स का पार्ट मिलेगा, आपको कहीं ना कहीं मैं यहां कहूंगा ट्रिग्नो का पार्ट मिलेगा, ठीक है। तो 11th Maths रियली इजी है, कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन लिंक और बॉन्डिंग शुरू से पहली क्लास से हमें बनाते हुए चलना है। ये मेरा पहला सुझाव है आप लोगों को। चलिए मूव करता हूं अपने सेकंड पॉइंट पे। सेकंड पॉइंट जो सबसे ज्यादा जरूरी है वो है गेट ऑर्गेनाइज्ड। आपको कहीं ना कहीं बच्चा लोग ये चीज जरूर महसूस होती होगी खुद से। देखो हर एक स्टूडेंट खुद को जानता है। अगर मैं स्टूडेंट की इच्छा से रियली, मतलब मैं कहूंगा ये कमेंट बॉक्स में मत लिखना, आप अपने घर में बैठना और अकेले सोचना, क्या आप ऑर्गेनाइज्ड हो? अब ये वर्ड ऑर्गेनाइज्ड का क्या मतलब है? ऑर्गेनाइज्ड का मतलब होता है कि प्रॉपर तरीके से नोट्स बनाते हुए चल रहे हो आप, हर चीज को हाईलाइट कर रहे हो, क्या कलरफुल पेंसिल्स का यूज कर रहे हो, ठीक है, क्या आप कलरफुल पेन्स का यूज कर रहे हो, टॉपिक्स को हाईलाइट कर रहे हो, फॉर्मूले को बॉक्स में डाल रहे हो, क्या आप ट्री या फिश डायग्राम टाइप की चीजों को फॉलो कर रहे हो। वो स्टूडेंट जो आपकी क्लास में मैथ्स में टॉप करता होगा, आप नोटिस करेंगे उसकी कॉपी बहुत ज्यादा साफ सुथरी होती है। तो गेट ऑर्गेनाइज्ड में मैं कहूंगा बहुत सारे सब पार्ट्स आ जाते हैं। पहली चीज तो मैं कहूंगा जब भी सेल्फ स्टडी करने बैठे, ठीक है, खुद की कॉपी पेन लेके बैठे, ये एक ऑर्गेनाइज्ड का पार्ट है। कई बच्चे मैथ्स पढ़ते समय थ्योरी को ऐसे ऐसे रट के पढ़ते हैं। रटना नहीं है हमें, ऑर्गेनाइज्ड होना है, हमें अपने हाथ को मूव करना है। हैंड मूवमेंट करेंगे तो हाथ का सीधा कनेक्शन दिमाग के साथ होता है, और कहीं ना कहीं जब आप हाथ को मूव करेंगे, आप चीज़ें लिखेंगे, तो वो चीज़ें सीधी प्रिंट होती हैं आपके दिमाग में। अगर आप कॉपी उठा के सिर्फ आंखों से इस तरीके से पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा गैप बन जाता है और दिमाग में डायरेक्ट प्रिंटिंग नहीं हो पाती है। तो बहुत सारे ऐसे बच्चे जिनको maths phobia है, जिनको न्यूमरोफोबिया है, उन बच्चों में हम इन चीज़ों को नोटिस करते हैं कि ऑर्गेनाइज्ड वे में नहीं पढ़ते। कहीं ना कहीं बीच में से मैथ्स का कोई टॉपिक उठा लिया, या हमारी एनसीईआरटी बुक में या कई बुक्स ऐसी रेफर करते हैं जहां पर पहला चैप्टर दिया है, दूसरा चैप्टर दिया है, तीसरा चैप्टर कहीं अलग किसी और दुनिया से आ गया, एकदम बीच में आ गया।
हम सीरियल वाइज ना पढ़ते हुए किसी टीचर को फॉलो करें, हम एक ऑर्गेनाइज्ड वे में फॉलो करें, टीचर जो पढ़ा रही हैं उस चीज़ पे विश्वास रखें, ठीक है। हम टीचर्स जब पढ़ाते हैं तो हम बीच में से कोई चैप्टर जब पिक करते हैं, मतलब अगर मैं मेरी पहली क्लास हुई और तीसरा या चौथा टॉपिक अगर मैं वहाँ से उठा रहा हूँ तो कहीं ना कहीं मैं लिंक मजबूत करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं नहीं, मैं सारे टीचर्स की बात करूँ, बहुत सारी टीचर जो बेस्ट टीचर्स हैं वो पहले चैप्टर से नहीं पढ़ाना चालू करती, वो लिंक्स बनाना चालू करती हैं। तो बीच का जो चैप्टर इंपॉर्टेंट है पहले हम वो पिक करते हैं, उसके बाद हम दूसरे चैप्टर जो पहला था उसको आगे लिंक अप करते हैं, सो that बच्चे में वो मजबूती बने, वो चीज़ों को जोड़ पाए और पढ़ पाए। यही मजबूती और यही जोड़ आपको अपनी पढ़ाई में खुद से बनाना है। आपको कॉपी उठानी है, नई कॉपी बनाइए, बढ़िया सा पेन लीजिए, पहली क्लास अटेंड करें, उसका नोट्स बनाएं। अब इसमें कहीं ना कहीं एक पार्ट मैं बात करूंगा, सिर्फ कॉपी पेन अगर हटा दिया जाऊं तो आपके लुक्स की। यस, आप जब भी पढ़ने बैठे तो प्रॉपर तरीके से तैयार होके टेबल चेयर पे बैठें। यस, ऐसे नहीं कि हम नाइट सूट पड़े पहने हुए हैं हमने और कहीं भी कैसे भी किसी भी टाइम बैठ रहे हैं, हमारा कोई समय नहीं है। तो गेट ऑर्गेनाइज्ड में मैं कहूँगा कि वॉच के टाइम को फॉलो करिए, ये समय को फॉलो करिए। समय को अगर आप फॉलो नहीं कर रहे हैं, एक टाइम टेबल फॉलो नहीं कर रहे हैं, आप प्रॉपर तरीके से टेबल चेयर पे बैठ के नहीं पढ़ रहे हैं, तो ये ऑर्गेनाइजेशन आपका बिगड़ जाता है, बिगड़ जाता है और कहीं ना कहीं आपको 11th में आने के बाद सब्जेक्ट्स मुश्किल लगने लगते हैं। तो अपने आप को ऑर्गेनाइज ज़रूर करिए, प्रॉपर तरीके से हमें अपनी टेबल चेयर बनानी है। आप जब स्कूल जाते हैं तो वहाँ पे भी एक टेबल चेयर आपको दी जाती है, आपका एक ड्रेस कोड होता है, सो that आप इस यूनिफॉर्म को जब आप फॉलो करें तो आप दिमाग से क्लियर रहें कि आप पढ़ रहे हैं, आप पढ़ने आए हैं, आप किसी किसी शिक्षा के मंदिर में आए हैं, ठीक है। तो जो स्थल है उसकी ऑरा वैसी बनाई जाती है। आपको यही ऑरा अपने रूम में क्रिएट करनी है। आपको अपना रूम साफ सुथरा रखना है, आपको आपका स्टडी टेबल रेडी रखना है, एक चेयर होनी चाहिए, उसके ऊपर वॉच होनी चाहिए, पानी की बॉटल होनी चाहिए, आसपास बुक्स दिखनी चाहिए, ठीक है, शेल्फ प्रॉपर तरीके से क्लियर होना चाहिए। अगर आपने प्रॉपर तरीके से स्टडी रूम मेंटेन किया तो मेरा ये मानना है कि आपको किसी भी सब्जेक्ट से डर नहीं लगेगा। डन। तीसरा पॉइंट जिस पे मैं बात करना चाहूंगा वो शब्द है हमारा फाइंड द स्टडी ग्रुप और ट्यूटर। अब यहां पे कई चीजें, कई चीजें, मैं ये नहीं कहूंगा कि सेल्फ स्टडी पे मैं जोर दे रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि स्टडी ग्रुप को फाइंड करिए। That means अगर आपको मैथ से डर लग रहा है, अगर आप मैथ से डरते हैं, तो आपको ऐसे ग्रुप को फॉलो करना है जिनकी मैथ्स अच्छी है और जो दिन भर मैथ्स रिलेटेड चीजों को सॉल्व करते हैं। आप उनके साथ बैठना चालू करिए।
उनसे मैथ्स को डिस्कस करिए। आप एक अच्छे ट्यूटर को फॉलो करिए। अब ये ट्यूटर आपकी टीचर हो सकती हैं, आपके घर के आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, आपका कोई दोस्त हो सकता है, आपका कोई ऑनलाइन टीचर हो सकता है। आप जिनको फॉलो करना चाहते हैं उनको प्रॉपर तरीके से फॉलो करिए और उनसे वन टू वन टॉक होनी ज़रूरी है। आप अपनी प्रॉब्लम्स को उनके साथ शेयर करिए जो मैथ्स से रिलेटेड है। Unless and until you are not going to discuss your problems, आपको इश्यूज आएंगे। डन। तो अगर आपको कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि मैथ्स मुश्किल है, मैथ्स 11th क्लास में हम कैसे पढ़ें, कैसे तैयारी करें, तो आप एक ऐसे ग्रुप को फाइंड करिए या ऐसे ट्यूटर को फाइंड करिए जो आपके साथ वन टू वन टॉक कर सकें, आपकी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन दे सकें। यस, जब आप किसी से अपनी मैथ्स की प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे तो जिस बंदे से आप डिस्कस कर रहे हैं वो आपसे एक लेवल जब ऊपर होगा, वो आपका दोस्त हो सकता है, डेफिनेटली उसकी मैथ्स अच्छी हो सकती है। आप जब अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे तो वो उसके बेसिक चीज को समझ जाएगा। आप जब किसी से अपना डाउट पूछेंगे तो जिनसे आप डाउट पूछते हैं, अगर वो आपसे एक लेवल ऊपर हैं तो वो हमेशा उस प्रॉब्लम को समझ जाएंगे कि उसका बेसिक क्या प्रॉब्लम है। वो आपको सबसे पहले बेसिक का ज्ञान देंगे, फिर आपको वो पर्टिकुलर प्रॉब्लम समझाएंगे। जब आप अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे तो उस वैरायटी के जितने क्वेश्चंस हैं आप नोटिस करना, वो हर एक क्वेश्चन आपको बनने लग जाता है या लग जाएगा। डन। तो मैंने यहाँ पे जो सजेशन दिया, मैंने ये सजेशन दिया कि बेस्ट ग्रुप के साथ उठना बैठना चालू करें। आप अपनी पेरेंट्स को भी सुनते होंगे, आपके पेरेंट्स बचपन से आपको कहीं ना कहीं ये चीज़ हैमरिंग करते हैं, अच्छे बच्चों के साथ बैठो, आगे वाली बेंच पे बैठो, पीछे जाके मत बैठो, डाउट पूछो। ये सब डायलॉग्स हमारे पेरेंट्स की तरफ से आते हैं। मैं एज अ टीचर नहीं बोलूँगा, क्लास क्लास होती है, बच्चा पीछे बैठे, बीच में बैठे, आगे बैठे, हाँ एक संगत का असर पड़ता है, ठीक है। तो संगत, ये जो मैंने लिखा है ना group, find the best group of students, ठीक है। आप उनके साथ देखो, आप अपनी दोस्ती मत छोड़िए, मैं ये नहीं बोल रहा आप अपनी दोस्ती को छोड़ दीजिए, आप उनके साथ भी बात करिए, लेकिन आपको उस ग्रुप को सर्च करना। अब ये ग्रुप आपको किसी लाइब्रेरी में मिल सकता है, जरूरी नहीं है आपको आपके स्कूल में मिले, आपको आपके मोहल्ले में मिले। आप किसी लाइब्रेरी को ज्वाइन करिए। जब आपके आसपास की किसी लाइब्रेरी में आप जाएंगे, वहां बैठना चालू करेंगे, अपना एक टाइम देना चालू करेंगे, तो आप नोटिस करेंगे कि आसपास की जो ऑरा है, जो बच्चे वहाँ पे आ रहे हैं, वो भी कहीं ना कहीं से पढ़ने के लिए आ रहे हैं। तो जब पढ़ने वाले बच्चे आसपास दिखते हैं तो हमारी जब उनसे टॉक होगी, हम अपनी जब प्रॉब्लम को शेयर करेंगे, तो हम अपनी मैथ्स की प्रॉब्लम या किसी भी सब्जेक्ट की प्रॉब्लम को शेयर करेंगे, तो उसका सॉल्यूशन वहाँ से जब आएगा तो मैं उसकी बेसिक प्रॉब्लम में चला जाऊंगा और उससे रिलेटेड वेराइटीज़ को सॉल्व कर पाऊंगा। नंबर ऑफ वेराइटीज़ को हमें सॉल्व करना, और वेराइटीज़ हमें एक अच्छे ग्रुप से मिल पाती हैं।
हो सकता है किसी एक सॉल्यूशन को करने में आपने सिर्फ दो ही वैरायटी को देखा हो, लेकिन कोई एक स्टूडेंट जो आपसे ऊपर लेवल पे है उसको उस प्रॉब्लम में पांच वैरायटी दिख रही हो या दस वैरायटी दिख रही हो, वो आपको क्वेश्चंस अलग-अलग तरीके से देंगे। तो यहाँ पे जो मैंने कहा है बेस्ट ग्रुप, ये कई सेंस में हो सकता है, सिर्फ दोस्ती नहीं बोलूँगा, आपका कोचिंग लाइन बोलूँगा या आपका कोई इंस्टीट्यूट बोलूँगा या आपके स्कूल का भी बोलूँगा। बेस्ट ग्रुप को फाइंड करिए जहाँ पे रियली प्रॉब्लम सॉल्विंग सिचुएशंस को फॉलो किया जाता है। डन। अगर आपको मेरी अभी तक की बातें पसंद आ रही हैं और आपको इनमें से कोई चीज़ अगर रियली मिसिंग दिख रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना। नेक्स्ट बात पे मैं मूव करता हूं। तो फोर्थ जो मेन पॉइंट है वो ये है, practice will make the person perfect. Yes, maths में एक ही सॉल्यूशन है जो मैंने पहले टॉक में भी बोला कि लिखना है, ऑर्गेनाइज्ड होना है, कॉपी पेन को उठाना है, तो प्रैक्टिस करनी जरूरी है। जितना ज़्यादा मैथ्स में आप हैंड रिटन नोट्स बनाएंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, हर एक स्टेप को फॉलो करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, तब जाके कहीं ना कहीं रिजल्ट मिलने चालू होते हैं। ये कोई शॉर्ट रिजल्ट वाला रास्ता नहीं है। कहते हैं ना, अगर आपने शॉर्टकट को फॉलो किया तो मुसीबत और प्रॉब्लम्स आती हैं। ठीक है, लॉन्ग रूट को फॉलो करिए, डेफिनेटली समय लगेगा। आप सोचें कि नहीं मुझे इस वीडियो को देखने के बाद मैथ्स में बहुत अच्छा कुछ कर देना है, मैं तो बता दूंगा, मुझे आती है मैथ। देखिए समय लगता है उसमें। अगर आप एकदम से रिजल्ट ओरिएंटेड हो गए, आपने सोचा नहीं आज मैंने तैयारी चालू की है, दो दिन बाद रिजल्ट आ जाए, एक महीने बाद मुझे दिखना चालू हो जाए, तो ऐसा नहीं होने वाला। हर चीज़ में एक समय लगता है और वो समय से प्रैक्टिस से आता है। आपको आपका पॉजिटिव पार्ट देना है, आपको मेहनत करनी है, आपको प्रैक्टिस करनी है, आपको लिखना है, तभी जाके आप रिजल्ट पा पाएंगे। डन। तो हमें यहाँ पे प्रैक्टिस पे जोर देना है, mathematics 11th क्लास ऑनवर्ड्स। ठीक है, तो मैं कहूँगा 11th और 12th क्लास स्टूडेंट्स, आपको तो खासकर हर एक क्वेश्चन को उसकी वैरायटी को पकड़ना है। आप कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, देखिए कि कितने तरीके से वो क्वेश्चन आपसे घुमा के पूछा जा सकता है। उस कमो, उस क्वेश्चन को पकड़िए, वो क्वेश्चन को वहां पे उतारिए और प्रैक्टिस करिए। जब आप प्रैक्टिस करेंगे, जब आप लिखेंगे, आप डेली एक घंटा देंगे मैथ्स को, अभी से ही एक घंटा देना चालू करिए। तीन सौ पैंसठ दिन, भाई साल में इतने दिन होते हैं, मैक्सिमम बच्चे जो मैथ्स से डरते हैं और जो मेरा, मेरी यहाँ पे स्टडी कहती है वो ये कि वो शुरुआत में फ्री हो जाते हैं। वो सोचते हैं हाँ मैथ्स का पेपर हो गया, हमारे एग्जाम हो गए, अब हम नए क्लास में आएंगे, एक महीने तक हम रेस्ट करेंगे, दो महीने तक हम घूमेंगे, हम नानी के घर पे जाएंगे, हम किसी रिलेटिव के घर जाके बैठ जाएंगे, पंद्रह दिन तक हम पहले एंजॉय करेंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट सेशन को चालू करेंगे। कई बहाने होते हैं ऐसे बच्चों का, सर बुक नहीं आई अभी तक, हमारी मार्केट में बुक्स अवेलेबल नहीं है, पढ़ ही नहीं रहे। भाई पढ़ने वाला बच्चा आज की डेट में किसी भी चीज़ को फॉलो कर सकता है। बुक्स ऑनलाइन फ्री में अवेलेबल रहती हैं। आप अपनी एनसीईआरटी बुक को पिक कर लो, आपकी इलेवेंथ की एनसीईआरटी बुक अभी भी वेबसाइट पे है, आप उठाइए, सॉल्व करना चालू करिए, खुद से सेल्फ स्टडी करना चालू करिए। तो इस पॉइंट को मैं ज़रूर डिस्कस करना चाहूँगा कि पहले दिन से प्रैक्टिस करनी है। एग्जाम्स अगर ओवर हो गए हैं तो आपको एक दो महीना वेट नहीं करना, आप कहीं ना कहीं साठ दिन, अस्सी दिन, सौ दिन गवा रहे हो। वो सौ दिन में अगर आप चाहो डेली के दस क्वेश्चन भी अगर आप सॉल्व करो तो आप कम से कम, मैं यहाँ पे कहूँगा हज़ार दो हज़ार सॉल्यूशन सॉल्व कर चुके होंगे। तो आपको डेली का एक एम फिक्स करना है। ये जो प्रैक्टिस पॉइंट मैं लाया ना, मैं इसलिए लाया कि एक एम फिक्स करना चालू करिए। मैथ्स में डेली मुझे रात में, दिन में जब समय मिल रहा है, मुझे साठ मिनट देने हैं। सिक्सटी मिनट्स में मुझे थर्टी क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। शुरुआत में ज़रूर पाँच ही कर पाओगे, तीन ही कर पाओगे, दस कर पा लिए, बहुत बड़ी बात हो जाती है। लेकिन जिस दिन थर्टी मिनट में या सिक्सटी मिनट में थर्टी क्वेश्चंस अगर मैं कर पाया, उस दिन समझ लेना आपकी स्पीड बहुत अच्छी हो गई है। हर दो मिनट में एक क्वेश्चन और उसका सॉल्यूशन, उसका ट्रिक्स, उसके सॉफ्ट, मतलब मैं कहूँगा उसके जितने शॉर्ट ट्रिक्स होते हैं, ठीक है, कैलकुलेशंस लगाना चालू करिए। हाथ मूव जब तक नहीं होगा, प्रैक्टिस जब तक नहीं होगी, एग्जाम फिर से सर पे आएंगे और जीवन भर एग्जाम चलते हैं, उन एग्जाम से डरने लग जाओगे। तो भाई डर है, अगर स्केयर्ड हो तो डरना नहीं है, फॉलो करना है आपके एक एक सर के पॉइंट्स जो कि हमने दिए हैं। डन। लास्ट पॉइंट जो मैं यहाँ डिस्कस करना चाहूंगा वो लास्ट पॉइंट है मेरा, रियल लाइफ एप्लीकेशंस में मैथ्स को लगाना चालू कर दो। ट्रिग्नोमेट्री एक ऐसा टॉपिक है, आपके हर पल हमेशा अगल बगल आपको ट्रिग्नोमेट्री देखने को मिल जाएगी। जो भी आप मैथ्स में पढ़ रहे हो, जिस भी चैप्टर को पढ़ रहे हो, उसको अपनी रियल लाइफ सिचुएशन से ऐड करना चालू कर दो। जैसे कि एज वाले क्वेश्चंस होते हैं, अपने कॉम्पिटिटिव लेवल को अभी से अटेंड करना चालू करो। एज वाले क्वेश्चन, आप अपने घर में आ जाओ, आपके पापा की एज, आपकी मम्मी की एज, आपकी दादी की एज, आपके दादू की एज, आपके नाना नानी की एज, ग्रैंड पेरेंट्स किनको बोलते हैं। मैथ्स के टॉपिक्स को अगर आप रियल लाइफ सिचुएशन में डाल देंगे तो मैथ्स आसान हो जाएगी।
ट्रेन वाले क्वेश्चंस, बोर्ड वाले क्वेश्चंस, ये कॉम्पिटिटिव लेवल के क्वेश्चंस हैं, इनको टॉपिक्स को ढूंढो, सर्च करो, रियल लाइफ सिचुएशन में फेंको। ट्रिग्नोमेट्री लगाना चालू करो, जब घर से बाहर निकलो, लंबी बिल्डिंग देखो तो देखो आप किस एंगल पे खड़े हो और आप किस एंगल पे अपनी मुंडी को उठा रहे हो। खुद ही एज्यूम करो कि हाँ मान लो मैंने 30 डिग्री मुंडी ऐसे ऊपर की तो सामने वाली बिल्डिंग की हाइट क्या होगी। जब आप इस तरह की रियल लाइफ सिचुएशंस में इन क्वेश्चंस को डालने लग जाएंगे तो आप देखेंगे मैथ्स जो है वो लड्डू हो गई है। यस, मैं मैथ्स को मक्खन कहता हूं, दिखता बाहर से हार्ड है, लेकिन जैसे ही आप गर्मा गर्म तवे के ऊपर डालते हैं तो पूरा दो मिनट में जन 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 करके आवाज करके पिघल जाता है। इसी तरह की मैथ्स होती है। मैथ्स दिखती हार्ड है लेकिन आप हो वो गर्म तवा, मतलब इन द सेंस मैं ये बोलना चाहता हूं आपके पास वो कंसेप्ट्स हैं, आपके पास वो तरीका आपको पता है, आप उस मैग्नेट का काम कर रहे हो। जैसे ही मैथ सब्जेक्ट आपके सामने आता है तो वो मक्खन बन जाता है। आपको ये सिचुएशंस जोड़नी है, आपको कोई ना कोई चीज़ें आपस में ऐसी महसूस करनी है जहाँ पे मैथ्स दिख रही है, और फिर जब आप मैथ्स की चीज़ों को लगाना चालू करेंगे, मैथ्स रियली आप इजी पाएंगे। तो मैंने जितने भी पांच पॉइंट्स को डिस्कस किया, टीचर्स अगर मुझे सुन रही थी तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट देना मत भूलिएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा और क्या-क्या पॉइंट्स आपको लगते हैं जो मुझे डिस्कस करने चाहिए थे। ये पांच पॉइंट वो बेसिक पॉइंट थे जो मैंने अभी तक नोटिस किए थे और मैं बच्चों में से निकाल के लाया था। अगर टीचर्स मुझे सुन रही हैं तो प्लीज़ वो भी वो पॉइंट्स बताएं कि अभिषेक सर इन पॉइंट्स को भी डिटेल में जाकर डिस्कस करिए। मैं डेफिनेटली उन पॉइंट्स को भी उन टीचर्स की तरफ से आप बच्चों के सामने लाऊंगा। और बच्चे अगर मुझे फॉलो कर रहे हैं, मुझे मेरे इस वीडियो को आपने वॉच किया है जो कि छोटी सी प्यारी सी वीडियो थी, आपको इसके बाद क्या लग रहा है, कैसे करना चाहिए, उन कमेंट्स को यहाँ पे प्लीज़ देना ना भूलें। चलिए, तो इस प्रकार से आप definitesuccess pathshala पे हमारे कई प्यारे प्यारे टॉपिक्स जो कि आप बच्चों में से हम लोग ले रहे हैं, अगर कुछ सजेशन देना चाहते हैं कि सर इस टॉपिक पे भी बात करिए, डेफिनेटली मैं उस टॉपिक को भी पिक करूंगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और प्यारे नए टॉपिक में। अगर किसी तरह का फोबिया है, आप किसी चीज़ से ग्रसित हैं, तो प्लीज़ मुझे बताइए, मैं उस सब्जेक्ट को कर दूंगा। अगेन मक्खन मैथ्स से रिलेटेड मैं बात करने आया था। 11th क्लास स्टूडेंट्स, आप लोगों को बेस्ट ऑफ लक आपके नए सेशन के लिए। तो चलिए मिलते हैं 11th क्लास के लेक्चर्स के साथ। अपना ध्यान रखो, बाय एंड टेक केयर।